हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आज हम सभी जो है प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स के बारे में बात कर रहे थे और प्रीवियस क्लास हमने फोर प्रिंसिपल्स को डिस्कस किया था। इस क्लास में हम अगेन थ्री प्रिंसिपल्स को और डिस्कशन करेंगे और वहाँ पर हमने पीपल्स डिसीजन मेकिंग के प्रिंसिपल्स को डिस्कस किया था। यहाँ पर हम पीपल इंटरेक्ट के बारे में, how people interact in principles के बारे में डिस्कशन करेंगे। ठीक है, तो बेसिकली फर्स्ट प्रिंसिपल आपके पास डिसीजन मेकिंग के ऊपर है। नेक्स्ट जो थ्री प्रिंसिपल्स इसके बाद आएंगे वो आएगा कि किस तरीके से पीपल्स जो है इंटरेक्ट करते हैं विद अनदर। ठीक है, तो चलते हैं। पहला प्रिंसिपल यहाँ पर आता है, या फिर आप फिफ्थ प्रिंसिपल वहीं से अगर शुरुआत करना चाहें तो कह सकते हैं कि trade can make everyone better. अब देखिए, सोसाइटी के अंदर जो भी ट्रेड होगा वो ऐसा ट्रेड होना चाहिए जो हर किसी को बेटर ऑफ करे। बेटर ऑफ मीन्स भाई अगर आप कुछ भी कर रहे हो तो उससे दूसरे का नुकसान ना हो, उसका भी फ़ायदा हो। ठीक है, ऐसा आपने बहुत कम सुना होगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मतलब आप देखेंगे कि लोग कंपटीशन इतना तगड़ा करते हैं कि भाई हर दूसरे को बस गिराने में लगे हुए हैं। ये कंपटीशन चल रहा है सोसाइटी में। बट आप you probably अगर आपने uh, सुना हो न्यूज़ में that the Japanese are our competitors in the world economy, in some way is true because American and Japanese firms produces many of the same goods. Fords and Toyota compete the same customer in the market. Automobiles, Ford, American, Toyota, Japanese. Apple and Sony Ericsson या सैमसंग आपने नाम ले सकते हैं, डिजिटल मार्केट, म्यूजिक प्लेयर। ठीक है, इनके अगर आप देखें तो इनका कंपटीशन बहुत इजी नहीं है इन कंट्रीज़ के बीच में, बहुत ज़्यादा है। तब भी ये सोच रहे हैं कि दूसरे का बेटर ऑफ हो। Trade between the United States and Japan is not likely to a sport contest in which one side win and the other side is lose. In fact, opposite is true. ऐसा भी हो सकता है। Trade between two countries can make every each country better off. To see why, considered how trade affect your families. भाई देखिए, सिंपल सा अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, हम एक ऐसा ट्रेड ऑफ करना चाहेंगे दो कंट्रीज़ के बीच में जिससे दोनों कंट्रीज़ का क्या हो, बेनिफिट हो रहा हो। एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लेते हैं कि यूएसए है और इंडिया है। यूएसए बहुत एफिशिएंटली क्या बना सकता है, राइस प्रोड्यूस कर सकता है लोअर कॉस्ट में, और इंडिया वीट प्रोड्यूस कर सकता है एट अ लोअर कॉस्ट। अगर ये दोनों कंट्रीज राइस और वीट दोनों ही अपनी कंट्रीज में प्रोड्यूस करें तो एक में जिनमें इनको लोअर कॉस्ट पड़ रहा है, जैसे यूएसए को राइस में लोअर कॉस्ट पड़ रहा है तो वो वीट थोड़ा महंगा कॉस्टली प्रोड्यूस करेगा, और जबकि इंडिया अगर वीट एफिशिएंटली प्रोड्यूस कर रहा है लोअर कॉस्ट पर तो वो राइस को हायर कॉस्ट पर प्रोड्यूस कर रहा होगा उससे ज़्यादा। तो क्यों ना अगर ये दोनों कंट्रीज आपस में ट्रेड करें तो दोनों का बेटर ऑफ होगा। कैसे, देखिए, अगर यूएसए प्रोड्यूस वीट प्रोड्यूस करना बंद कर दे और फुली डिपेंडेंट हो जाए इंडिया के ऊपर, और इंडिया राइस को प्रोड्यूस करना बंद कर ले और फुली डिपेंडेंट हो जाए यूएसए के अंदर, यूएसए पर, तो क्या होगा कि भाई इंडिया को राइस जो है वो एट अ लोअर कॉस्ट मिल जाएगा इंडिया में, जो इंडिया वाले प्रोड्यूस कर रहे हैं उससे भी कम, और वो हमको देना भी चाहेंगे because उन्हें तो उससे ज़्यादा चार्ज कर पाएंगे प्राइस। और हमारे पास जो यूएसए है वो इंडिया पर डिपेंड हो सकता है वीट के प्रोडक्शन पे। वीट अगर इंडिया ज़्यादा में भी देगा तो भी वो लेने के लिए तैयार है because उससे ज़्यादा हायर कॉस्ट उसके देश में आ रही है वीट को प्रोड्यूस करने में, तो वो इंडिया से खरीदने के लिए तैयार होगा। तो इससे आप देख रहे हैं कि दोनों कंट्रीज एक स्पेशलिस्ट भी अपने अंदर लेकर आ रहे हैं और इसके वजह से दोनों कंट्रीज बेटर ऑफ हो रही हैं। उनको दोनों गुड्स के प्रोडक्शन पर रिसोर्सेज को एलोकेट नहीं करना पड़ रहा है और दोनों ही कंट्रीज बेनिफिटेड हो रही हैं, बेनिफिट मिल रहा है, है ना। तो और कंपटीशन भी खत्म हो गया। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं how trade off affect the family. When अगर आप यहाँ देखें, when a member of your family looks for a job, he or she compete against the member of other families who are looking for job. भाई कंपिटेटिव एग्जाम्स देख लीजिए, यूपीएससी का एग्जाम देख लीजिए, एसएससी का एग्जाम देख लीजिए, भाई इतने सारे लोग कम्पिटिट कर रहे हैं। मतलब अगर मैं, मैं चाहता हूँ कि मैं आ, मतलब किसी चीज़ का एग्ज़ाम क्लियर करूँ, तो भाई मेरे सामने और भी लोग हैं जो चाहते हैं एग्ज़ाम को उसको क्लियर करना, तो भाई कंपटीशन बहुत अगेंस्ट है हर किसी के। Families also compete against one another when shopping because each family wants to buy the best goods at the lowest price. So in sense each family in the economy is competing with each other. Basically आप देख रहे हैं यहाँ पर कि किस तरीके से कंट्रीज, फैमिलीज, पूरी इकोनॉमी में लोग जो है कम्पीट कर रहे हैं, इंटरेक्ट कर रहे हैं और किस तरीके से इंटरेक्ट कर रहे हैं वो हमने समझा, और क्या सोल्यूशन है वो मैंने आपको यूएसए और इंडिया के ट्रेड वाले एग्जाम्पल में दिया आपको। क्लियर यहाँ तक बच्चे? आगे चलते हैं। प्रिंसिपल नंबर सिक्स अगर आप देखें, market are usually a good way to organise economic activity. तो जो मार्केट है वो इकोनॉमिक एक्टिविटी को ऑर्गेनाइज करने के लिए गुड वे है। कैसे समझते हैं जरा, चलो तो मार्केट के बारे में इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है जरा इसको समझ लेते हैं। ऐसी एक्टिविटीज़ जो आप अर्निंग के लिए करते हैं, कुछ अर्न करना चाहते हैं, वो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती हैं। सिंपल सा मतलब है। फिर जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं आपका वो मार्केट ऑर्गेनाइज करेगी, उसके लिए आप देखें तो the collapse of communism, communism अगर आप जानते हो, इन द सोवियत संघ, सोवियत यूनियन जो था आपके पास, Eastern Europe in 1980s may be the most important change in the world during the past half century. Communist countries work on the premise that government official were in the best position to determine the allocation of resources in the economy.
ठीक है। But the central planner decided what goods and services were produce and how much produce and who produce and consumes this goods and services. ये कम्युनिस्ट जो गवर्नमेंट है, कम्युनिज्म में यही होता है, ठीक है, आ, सारी गवर्नमेंट ही डिसाइड कर रही होती है। The theory behind the central planner was the only government could organize economic activity in the way that promote the economic wellbeing of the country. भाई कंट्री ही कर सकती है ऐसा, गवर्नमेंट ही कर सकती है। टुडे, बट आज के वक्त में अगर आप देखें, most of the once central planned economies are abandoned these system and are trying to develop market economies. Market economies, basically private sectors are involved in the, uh, economic decisions, economic activities, but in communism या socialist economies, uh, only government are involved in the, uh, center, um, in, uh, uh, economic activities. ठीक है, in the market economy, the decisions of the central planner are replaced by the deci-, decision of millions firms and households. Firms decides who to, uh, whom to hire and what to make, किसको हायर करें और कितना बनाएं, ठीक है। बट अगर आप सेंट्रल प्लान इकोनॉमी या कैपिटलिज्म में अगर आप देखें, कैपिटलिज्म को अगर आप स्टडी करते हैं तो आप देखते हैं कि वहाँ पर प्राइवेट सेक्टर फुली इंडिपेंडेंट है, वहाँ पर वो अपनी मर्जी से लोगों के हिसाब से चीज़ों को क्या कर रहा है, डिसेंट्रलाइज कर रहा है अपने रिसोर्सेज को और बांट रहा है और प्रोडक्शन कर रहा है। अगर आप देखते हैं ओवरऑल इकोनॉमिक वेलबींग में, अगर आप 76 book of an inquiry in the nature on cause of wealth of the nation, जो कि एडम स्मिथ जो फादर ऑफ इकोनॉमिक्स हैं, उन्होंने अपनी बुक्स में इन सब चीज़ों के बारे में लिखा हुआ है कि household and firms interacting in market as if they are guided by the invisible hand. भाई उसको किसी को कंट्रोल नहीं करना पड़ता, जैसे कि ऊपर कंट्रोल का गवर्नमेंट कंट्रोल कर रही है। That leads them to desire market outcome. Our goals in the books that understand how is the invisible hand its works magic. जैसे अगर मार्केट में अगर हाउस होल्ड और फर्म को आप छोड़ दें और कोई भी उसको कंट्रोल ना करे, तो बेचने वाले बेचेंगे, खरीदने वाले खरीदेंगे। It is a invisible hand work, ठीक है। ऑटोमेटिकली प्रोसेस जो है चलेगा, ऑटोमेटिकली चीज़ें चलते जाएँगी, ठीक है। As you study the economics, we will that prices of the instrument which the invisible hands direct economic activity. तो बेसिकली वहाँ पर प्राइजेस आ जाता है, प्राइजेस कितना मार्केट में रखना है, तो जितना डिमांड जितना सप्लाई उसके बिहाफ पर आप प्राइजेस को डिसाइड करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप इस स्टडी में यही पढ़ते हैं कि किस तरीके से आपका आइडिया रहता है, मार्केट क्यों अच्छा है, मार्केट ही, आ, बेसिकली दोनों जो बायर्स और सेलर्स हैं उनको मिलाता है, आ, मार्केट में, है ना, और वो अपना ट्रेड ऑफ कर पाते हैं, इंटरेक्ट कर पाते हैं पीपल्स एक दूसरे से, ठीक है। सेवन प्रिंसिपल की अगर हम बात करें और थर्ड प्रिंसिपल जो आपका सेकंड यूनिट है उसका, Governments can something improved market outcomes. Market outcomes को गवर्नमेंट, अभी हमने देखा एक इनविजिबल हैंड की तरह चलती है market. Why government needed in the market and interacting the economies. देखिए, आपको किसी भी मार्केट के अंदर, मार्केट जब फ्रीली चल रही है, गवर्नमेंट चाहिए, इसकी नीड भी होती है because of many government policies are affecting the whole structure of economy. Uh, क्योंकि जो आप अगर मार्केट नहीं होगी तो बहुत सारे इंस्ट्रक्चर्स जो हैं बेकार हो रहे होंगे और गवर्नमेंट उनको कंट्रोल कर रही होती है। जैसे वन रीज़न अगर हम दें तो government is that the invisible hand can work it's magically if the government enforce the rules and maintains the institutions that are key to market economy. ठीक है, जो मार्केट इकोनॉमी बन गई है उसमें गवर्नमेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस लाकर उसको कंट्रोल कर सकती है ताकि हर प्लेयर उसमें अपनी मर्जी से काम ना करे। ठीक है, its property rights and enforce. A farmers won't grow food if he expected his crop be stolen. अगर उसकी फसलें चोरी हो जाएंगी तो वो कभी भी फसल नहीं पकाएगा और रेस्टोरेंट कभी भी मील्स को सर्व नहीं कर पाएगा अगर कस्टमर्स उसे लगेगा कस्टमर्स उसके लिए पे नहीं करने वाले। एक म्यूज़िक कंपनी कभी भी सीडीज़ नहीं बनाएगी अगर उन्हें लगेगा कि कंज्यूमर्स उसे अवॉइड करेंगे पे करने के लिए और उसकी इलीगल कॉपीज़ बनाएंगे। तो उसके लिए हमें एक गवर्नमेंट की ज़रूरत है जो प्रॉपर्टी राइट्स बनाए कि भाई ये प्रॉपर्टी अगर मेरी है तो इस प्रॉपर्टी पर मेरा ही राइट्स है और कोई इसको नहीं खरीद, मतलब बना नहीं सकता इसकी डुप्लीकेट कॉपीज़। तो इस तरीके से गवर्नमेंट हमको चाहिए एक ऑर्गेनाइज और पर्सन्स को इंटरेक्ट करने के। ठीक है, अगर आप देखें कुछ गोल्स के बारे में जो एफिशिएंसी के बारे में है। एफिशिएंसी मीन्स अभी मैंने बताया एक, एक एफिशिएंट एलोकेशन होना चाहिए, एक optimum best level of satisfaction consumers को मिलना चाहिए, मैक्सिमम प्रॉफिट मिलना चाहिए प्रोड्यूसर्स को। एक ऐसा आप अगर देखें, और जब वो एलोकेशन नहीं मिलता तो वहाँ मार्केट फेल होता है। इकोनॉमिक्स ने मार्केट फेलियर की सिचुएशंस दी है इसको, which the market is own fails to produce an efficient allocation of resources. Efficient allocation नहीं हो पाया। One possible cause of market is the failure to externalities. Externalities means other factors, external factors basically, which impact the person actions on the well-being by bystander. The classical example of uh, externalities is population, uh, pollution. By pollution के वजह से मार्केट में इम्पैक्ट आएगा। जैसे सपोज that अगर आप प्रोडक्शन हो रहा है, उस प्रोडक्शन से पॉल्यूशन हो रहा है, तो पॉल्यूशन कहीं ना कहीं लोगों की हेल्थ पर इम्पैक्ट डालेगा और लोगों को एक कॉस्ट बियर करने, मींस डॉक्टर के पास वो जाएंगे तो उनको एक कॉस्ट बियर होगी, वो उनकी एक, आ, एक्सटर्नलिटीज़ है, नेगेटिव इम्पैक्ट है पूरा आप कहें तो।
ठीक है, तो वहाँ पर मार्केट क्या हो सकती है, फेल हो सकती है। Market power refers to the ability to a single person और seller group to you unduly influence market prices. For example, if everyone is in town needs water but there is only one on well, the owner of the well is not subject to rigorous competition with which the invisible hands normally keep self-interest in check. In the presence of externalities, market power, well-designed public policies and enhance economic efficiency. भाई अगर ऐसा हुआ कि एक ही कुआँ है और वो उसका मालिक है तो वो बाकी लोगों को थोड़ी यूज़ करने देगा, तो मार्केट तो फेल हो जाएगी इस तरीके से, है ना, मार्केट में वो अवेलेबल ही नहीं हो पाएगा। तो इस वजह से मार्केट पावर, मतलब इस तरीके की मार्केट पावर बनने ही ना दे गवर्नमेंट, इसलिए गवर्नमेंट की नीड है, आपको गवर्नमेंट होनी चाहिए। क्लियर है दोस्तों, यहाँ तक आप सभी को समझ में आया होगा। अब लास्ट थ्री प्रिंसिपल हमारे पास बचते हैं जो कि इकोनॉमीज़ के वर्क को बताते हैं, working of the economies as a whole. ठीक है, कि भाई how economies, economy as a whole work, किस तरीके से पूरी इकोनॉमी का वर्क चल रहा होता है। ठीक है, इकोनॉमी एक सिस्टम है, जैसे कि मैंने लास्ट में आपको बताया भी है। ठीक है, तो पहला प्रिंसिपल यानी एट्थ प्रिंसिपल, पहला इस टॉपिक का principle all over the eighth principle है। A country's standard of living depends on ability to produce goods and services. भाई ये डिपेंड करता है कि मार्केट में कितना गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहा है, और तभी तो लोगों की स्टैंडर्ड, भाई जिस हिसाब का गुड्स एंड सर्विसेज मिलेगा आपको सोसाइटी में, उस तरीके के लोग रहेंगे, उस तरीके का उनका स्टैंडर्ड होगा। और इनकम भी अदर फैक्टर्स हैं, वो भी मैं बात करूंगा आगे जाकर। ठीक है, यहाँ तक आप सभी को समझ में आया होगा। अगर हम बात करें difference in the living standard around the world are striking in the 2003 average American had an income about this. In the same year the max, average maximum income is this and the average Nigerian earn itna. Not sus-, uh, s-, uh, surprisingly, this is the large variation in the average income and reflects in the various measures of quality of life. Citizens of income country have more TVs, more cars, better nutrition, better healthcare, long life expectancy that's than citizens low income countries. भाई लो इनकम जिस कंट्रीज़ में वहाँ पर ये सब चीज़ें कम हैं और जिसमें ज़्यादा है उनके पास ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। तो आप यहाँ पर कह सकते हैं कि changing in the living standard over the time also are large. In United States income ज़्यादा है, ग्रो ज़्यादा है, तो grows about 2% per year after adjusting the changes in the cost of living. At this rate average incomes doubles every 35 years over the past centuries. Average income has risen about eightfold. ठीक है, इनकम लार्ज होती जाती है, उनकी बढ़ती जाती है। इस तरीके से भाई गुड्स एंड, अ, डिपेंड करता है ना कि अबिलिटी कितना मार्केट में अवेलेबल है, उसके हिसाब से लोगों की लिविंग स्टैंडर्ड डिपेंड करती है। आप यहाँ पर पढ़ लीजिएगा इसको, आपको समझ में आएगा।
प्रिंसिपल 9 अगर बात करें तो prices rise when government print too much money. Simple सी बात है भाई, अगर ज़्यादा प्राइस हो जाएगा तो ज़्यादा लोग एबिलिटी टू पे दिखाएंगे। देखिए जर्मनी में 1921 में डेली न्यूज़पेपर कॉस्ट इतने थी, less than 2 years later in November, uh, 1922 the newspaper cost 70 lakh, 7 crore marks. All the other price in the economy rose by the similar amount. This episode is one of the history's most speculator, uh, example of inflation, an increase in the overall level of prices in the economy. ठीक है, ये एक एग्जाम्पल है। All thought USA has experienced the inflation even close to the Germany in 1920s. Inflation has the time been an economic problem. Inflation महंगाई है, सिंपल सा आपने सुना होगा बहुत बार। During 1970, for instance, the overall level of the prices more than doubled, and the President Gerald Ford called inflation public enemy number one. Public का नंबर 1 दुश्मन इन्फ्लेशन है। ठीक है, इन्फ्लेशन 1990 में अराउंड 3% था। At this rate, it would be more than 20 years at the price are double, and, uh, because high inflation imposes the very various cost on the society and keeping inflation low level of the goal economic policy around the world. भाई इनकम कम होती है और अब जब प्राइजेस ज़्यादा अब गवर्नमेंट प्रिंट करती है ज़्यादा मनी तो इन्फ्लेशन ज़्यादा बढ़ता है, पैसे ज़्यादा अवेलेबल होते हैं मार्केट के अंदर, तो ज़्यादा से ज़्यादा जो है महंगाई होती है चीज़ें। जैसे एग्जांपल के तौर पर आप कहें 1000 रुपये थे इकॉनमी में और कंट्री ने, अ, गवर्नमेंट ने एक सौ रुपये का नोट की करेंसी और इशू कर दी तो 1100 रुपये लोगों के पास हो गए। तो ज़्यादा मनी है तो ज़्यादा एबिलिटी टू पे दिखाएंगे लोग। बेसिकली ऐसे समझ लीजिए, अगर आपके पास 10 रुपये है तो आप किसी भी चीज़ को ख़रीदने के लिए केवल 10 रुपये पे कर सकते हैं, बट अगर आपके पास 11 रुपये होंगे और वो बहुत मुश्किल से चीज़ मिलेगी तो आप उसके लिए 11 रुपये भी पे करने के लिए तैयार होंगे। तो यही एग्जाम्पल है इस वाले प्रिंसिपल का। टेंथ लास्ट प्रिंसिपल अगर आप देखें जो कि है society faces a short term trade off between inflation and unemployment. अब देखिए ये एक ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है, बस इसको मैं आपको शॉर्ट में समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए क्या होता है कि जो इन्फ्लेशन है, जो महंगाई है, वो उसको अगर आपको कम करना है तो अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगा। तो आप कह सकते हैं कि अनएम्प्लॉयमेंट को कम करने की कॉस्ट है इन्फ्लेशन बढ़ना, है ना। देखिए जैसे मैं कहता हूँ कि भाई अगर आपको महंगाई कम करनी है तो लोगों की वेजेस कम कर दो, लोगों के पास जो अवेलेबल मनी है उसको कम कर दो। तो जब लोगों की वेजेस आप कम करोगे तो लोग काम करने के लिए रेडी नहीं होंगे कम पैसे पर, तो अनएम्प्लॉयमेंट हो जाएगा। समझ रहे हो ना मेरी बात को? ये बहुत शॉर्ट में मैंने आपको समझाया है, ये बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है। आगे आप फिलिप्स कर्व्स देखेंगे, ठीक है ना, वहाँ पर जो, अ, पूरा ट्रेड ऑफिस के बारे में जो है बताया हुआ है।
Also the higher prices is the long run the primary effect on the increasing the quantity of money. Quantity of money, ज़्यादा मनी आप डालेंगे तो भाई आपका लॉन्ग रन में इफेक्ट देखने को मिलेगा, प्राइसेस बढ़ जाएंगे। The short run story is the more complex and more controversial. Most economists describe the short run effect of the monetary injection as follows. Increasing the amount of money in the economy stimulates the overall level of spending and thus demand and goods and services. ये ज़्यादा बढ़ जाएगी। Higher demand may over time cause the firms to raise their prices. भाई ज़्यादा डिमांड होगी तो प्राइस भी बढ़ाएंगे, प्राइस बढ़ाएंगे तो इसके वजह से क्वांटिटी को ज़्यादा गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करना पड़ेगा, जिसके लिए ज़्यादा वर्कर्स को लेना पड़ेगा, और ज़्यादा वर्कर्स को लेंगे तो गुड्स एंड सर्विसेज भी ज़्यादा प्रोड्यूस कर पाएंगे, और ज़्यादा हायरिंग करेंगे तो लोअर अनएम्प्लॉयमेंट आएगा। Because क्यों? क्योंकि वो चाहेंगे कम से कम वेज रेट पर ज़्यादा हायर कर लें, और ऐसा होगा नहीं, लोग नहीं काम करेंगे, अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगा। And the line of lead to one final economy wide trade off, a short term trade off between inflation and, uh, employment. ये मैंने आपको पूरा इसमें बता दिया। इसी तरीके से बिजनेस साइकिल चलती है भाई, अप्स एंड डाउन चलते रहते हैं, फ्लक्चुएशन, बूम है, रिसेशन है, मतलब कभी नीचे जा रही है मार्केट, कभी ऊपर आ रही है। कंक्लूजन्स की अगर हम बात करें कि आपके पास taste of economy, what economies is all about. In the economy chapter we will develop many specific insights about people, market, economies. Mastering these insights will take some efforts, but it is not to cover overwhelming task. The field of economics is based on few basic ideas that can apply in the economic in different situation. Put this book, we will refer back to the 10 principle of economics. हमने इसको पढ़ा है और आपको ये चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी। तो स्टूडेंट्स, बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर्स में पढ़ेंगे। होपफुली आप सभी को अच्छे तरीके से लेक्चर समझ में आया हो। तो चलिए स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर।